अगर हम पेपर पर एक डॉट बनाते हैं तो उसे कहते हैं पॉइंट यह है पॉइंट म पॉइंट से बंती है राइन यह लाइन एल राइन को ना तो starting पॉइंट होता है ना हिं ending इसलिए हम arrowheads बनाते हैं अब इसे देखिए इसे तो दोनों और से end point है हमने पढ़ा, इसे कहते है, Line इसे कहते है, Ray अब ये क्या है? Line को कोई Ending Point नहीं Rare को One Ending Point होता है लेकिन इसे तो दोनों Ending Points है Two Ending Points से समझता है इसकी नंबाई, Nishet, मतलब Fixed है ऐसे Shape, जिसे Two End Points है एक Starting Cup और दूसरा End Carp इसे कहते है, Line Segment अगर हम इस point को नाम देंगे P और इससे Q तो इस line segment का नाम लिखेंगे Line segment PQ इसकी विशेशता ये है कि हम इसकी लंबाई नाप सकते हैं और वो कैसे करेंगे? Scale से, very good सिर्फ यही नहीं हमें जितनी length यानि लंबाई का line segment चाहिए वह भी हम Scale का यूज़ करके बना सकते हैं चलिए, अब आगे बढ़ते हुए सीखते हैं Side क्या होती है? जैसे हमने सीखा कि dots जूड़ते जाते हैं और बनती है line वैसे ही line segment जूड़ते गई तो बनता है shape इस shape की ये boundary है क्या हम इतने part को line segment कह सकते है? हाँ, ये एक line segment है जब कोई line segment किसी shape की boundary तै करती है तो उसे कहते है side क्या कहते है? A side इस तरह से ये भी side है और ये भी और ये भी तो इस shape में कितनी sides है? 1, 2, 3 and 4 Very good अब यहाँ देखिए अगर line segments एक दूसरे से ऐसे जुड़ेंगे तो कोई shape नहीं बनता लेकिन अगर ये थोड़े turn होते हैं मतलब मुरते हैं तो shape जरूर बनता है सवाल ये है कि किसी line segment को कितना मुड़ना चाहिए? ये हमें पता चलता है angle से मतलब दो line segments जब जूड़ती है तो उनके बीच बनता है एक angle इसे corner भी कहां जा सकता है तो बताईए यहां कितने angles है? 1, 2 and 3 एक और मज़े की बाद ये है कि जब दो line segments एक दूसरे के साथ L फॉर्म करते है जैसे ये rod और ये rope तो ऐसे angle को कहते है right angle angle अगर इससे छोटा हो जैसे ये या ये तो उसे कहते है small angle या acute angle और अगर कोई angle इससे बड़ा हो तो तो इससे कहेंगे big angle या obtuse angle तो इस पाट में हमने क्या सीखा? a line segment have two ending points line segments form side of a shape when line segments join together they form an angle angle could be right angle small angle or big angle very good इससे कही तोड़से कहें बड़rium